हेलो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल v Vishal में। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं UP स्मार्टफोन योजना 2021 के महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट और क्या क्या लेंगे डॉक्यूमेंट और कहां से होंगे अपलोड, आपको हम पूरी जानकारी देंगे, तो वीडियो में जरूर लास्ट तक बने रहिएगा। आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो को और जानते हैं पूरी लेटेस्ट अपडेट। आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो को और जानते हैं महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट के बारे में और क्या है इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पॉइंट। दोस्तों पहले आपको हम ये बता दें कि जो UP स्मार्टफोन योजना दोस्तों जो लॉन्च की गई है दोस्तों, इसका मुख्य उद्देश्य क्या था। दोस्तों इसका मुख्य उद्देश्य यह था कि जो हमारे देश के, जो हमारे राज्य के निवासी हैं उसमें बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जो स्मार्टफोन और लैपटॉप लैपटॉप खरीदने के योग्य नहीं थे और उनकी वार्षिक उनकी मतलब जो आय होती है दोस्तों मतलब बहुत ही कम थी, वो लोग अपने बस अपना गुजारा कर ले उतनी बड़ी बात थी। इसलिए जो हमारे यो, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी हैं वह उस उन्होंने इस योजना को लॉन्च किया और वो बोले हैं कि जो मतलब जो इस साल दसवीं बारहवीं पास किए और जो इससे पहले भी दसवीं बारहवीं पास किए थे और जो इस बार पॉलिटेक्निक डिप्लोमा ये सब कर रहे हैं दोस्तों, उन लोग के दोस्तों ये स्मार्टफोन योजना निकल कर आई हुई है। दोस्तों पहले आपको मैं बता दें कि दोस्तों ये जो जो योजना दोस्तों लॉन्च की है दोस्तों वो उन्नीस अगस्त को लॉन्च की गई थी। ठीक है दोस्तों। दोस्तों ये योजना दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों आप सभी के लिए दोस्तों, इसलिए आप इस योजना के दोस्तों फॉर्म को भरना मत भूलिएगा दोस्तों, क्योंकि दोस्तों अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो आपके लिए दोस्तों एक स्मार्टफोन होना बहुत ही ज़रूरी है। और आपके पास स्मार्टफोन नहीं होगा तो आप पढ़ाई में मतलब जान तो लेंगे, पर आपको पता है कि दोस्तों इस टाइम तो सबको सब हर एक काम ऑनलाइन किया जा रहा है, ना कि ऑफलाइन। दोस्तों इसलिए आपके पास एक स्मार्टफोन या फिर टेबलेट या फिर एक लैपटॉप होना बहुत ही ज़रूरी हो गया है आज के ज़माने में दोस्तों, क्योंकि डिजिटल इंडिया बन रही है तो आपको डिजिटल इंडिया के साथ दोस्तों आपको, आपको भी डिजिटल बनना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों। दोस्तों आपको हम बता दें दोस्तों आज हम बात करने वाले इस टॉपिक पर कि क्या क्या लेंगे महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट। दोस्तों मैं इससे पहले भी एक वीडियो बनाया था दोस्तों, आपको लग रहा है कि मतलब मैं आप लोग को बस प्यारा बस वीडियो बना के आपको परेशान कर रहा हूँ। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि दोस्तों मैं आपको मेरे वीडियो बनाने का मतलब दोस्तों मतलब ये था कि दोस्तों जो आप लोग हैं दोस्तों आप लोग को मतलब कोई भी फॉर्म भरते टाइम आपको दोस्तों आप लोगों को कोई भी दिक्कत ना हो दोस्तों, इसलिए मैं आप सभी के लिए इतना सारा वीडियो बना रहा हूँ इस स्मार्टफोन योजना के ऊपर। ठीक है दोस्तों। तो भाई दोस्तों जानते हैं दोस्तों क्या है दोस्तों पूरी जानकारी, तो वीडियो लास्ट लास्ट तक बनी रहिए दोस्तों। और आपको हमारा वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को जरूर लाइक करिए और शेयर करिए और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है दोस्तों।
देखिए दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है योजना का नाम। दोस्तों ये जो योजना है दोस्तों उसका नाम क्या है, उत्तर प्रदेश फ्री स्मार्टफोन योजना है। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है सरकार के सरकार का नाम उत्तर प्रदेश सरकार है दोस्तों। बस ये अपने उत्तर प्रदेश के लिए, तो न कि अन्य अन्य राज्य के लिए भी है। देखिए यहाँ पर दिया है घोषणा का दोस्तों घोषणा किसने किया था, मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी, जो अपने मुख द्वारा ही खुद बोले थे कि हम एक करोड़ विद्यार्थियों को फ्री स्मार्टफोन और टैबलेट प्रदान करेंगे और डिजिटल एक साथ में डिजिटल एक्सेस भी प्रदान करेंगे। ठीक है दोस्तों, देखिए दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है लाभार्थी की संख्या। दोस्तों ये देखिए यहाँ पर कहाँ है ना, लाभार्थी की कितना संख्या दिया हुआ है, एक करोड़। हमने आपसे पहले बोला एक करोड़ विद्यार्थियों को देने के लिए उन्होंने वादा किया है। देखिए यहाँ पर दिया वर्ष 2021, मतलब कि दोस्तों आपको इसी वर्ष में यह लैपटॉप और स्मार्टफोन दिए जाएंगे। देखिए यहाँ पर दिया हुआ योजना लेवल। देखिए दोस्तों यहाँ पर दिया योजना लेवल क्या है, राज्य स्तरीय। दोस्तों मैं हमने आपको पहले बताया था कि मतलब ये जो योजना दोस्तों बस अपने उत्तर प्रदेश राज्य के लिए, न कि अन्य केंद्र में। केंद्र दोस्तों मतलब अगर केंद्र में चला जाएगा तो मतलब पूरा ऑल इंडिया के लिए हो जाएगा, इसलिए पूरा आज केंद्र में केंद्र में नहीं है। देखिए यहाँ पर दिया श्रेणी कौन सी है, ये एक सरकारी योजना है, न कि दोस्तों की एक प्राइवेट योजना है। सरकारी योजना है जो गवर्नमेंट द्वारा लॉन्च की गई है। देखिए दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया, यहाँ पर दिया हुआ है ऑनलाइन, मतलब आपको फॉर्म कैसे भरना है, ऑफ ऑनलाइन भरना है, ना कि दोस्तों कि ऑफलाइन भरना है। आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना है और आपके अपने ओ टी पी से इसे वेरीफाई किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, देखिए यहाँ पर दिया हुआ इस स्थान उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के निवासी हैं तभी आप इस फॉर्म को भर पाएंगे, नहीं तो नहीं भर पाएंगे दोस्तों, इसलिए आप सिर्फ उत्तर प्रदेश वाले इस फॉर्म को भरें। देखिए दिया है यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट, ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर यूपी गवर्नमेंट डॉट इन। दोस्तों आप इस वेबसाइट पर जाकर इसे विजिट कर सकते हैं और आपको अगर कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करिए, आपको हम पूरी जानकारी जरूर दे देंगे दोस्तों, तो आपको थोड़ा भी टेंशन मत लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पर। देखिए दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है यूपी सरकारी योजना के लिए आवश्यक दस्तावेज। दोस्तों हम आपको इस पॉइंट पर आज बात करने वाले थे। ठीक है दोस्तों, तो अब अपने पॉइंट पर आ चुके हैं। जो बहुत ही महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट है वो क्या क्या है और आपके पास होना चाहिए या नहीं। दोस्तों और आपके पास इन डॉक्यूमेंट्स तो अगर एक भी डॉक्यूमेंट नहीं रहेगा दोस्तों आप इस फॉर्म को नहीं भर पाएंगे, इसलिए आपके पास जो डॉक्यूमेंट नहीं है वो आप जल्द से जल्द बनवा लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि अभी आप लोग के पास दस दिन या पंद्रह दिन का दोस्तों टाइम आपके पास है। ठीक है दोस्तों, तो आपको और कोई भी डॉक्यूमेंट बनवाना है तो ज़रूर बनवा लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों कोई भी डॉक्यूमेंट दस से पंद्रह दिन में बनकर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, सिर्फ मार्कशीट को छोड़कर, क्योंकि दोस्तों मार्कशीट तो आपको आप अगर आप एग्जाम दे रहेंगे तभी आएगी। ठीक है, तो आप घबराइएगा मत। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है पहला नंबर वन, शैक्षिक योग्यता प्रमाण पत्र।
दोस्तों इसे क्या बोलते हैं, शैक्षणिक योग्यता प्रमाण पत्र। मतलब दोस्तों जो आपका हाई स्कूल या फिर इंटर और बीएससी, बीए, फिर टेक्निकल डिप्लोमा या फिर जो दोस्तों जिसका भी सच आपके पास सर्टिफिकेट है, अब इसमें सब कुछ लगा सकते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है पहचान पत्र, सेकंड नंबर क्या दिया है, पहचान पत्र। जो दोस्तों आपके आइडेंटी आइडेंटी कार्ड इसे बोलते हैं और जो बोलते हैं आपका पहचान पत्र होना बहुत ही ज़रूरी है कि आप क्या इस देश के निवासी हैं या फिर नहीं, ठीक है दोस्तों। अगर आप इस देश के निवासी हैं तो ही आप इस फॉर्म को भर पाएंगे। दोस्तों इस पहचान पत्र की जगह आपको क्या आपको लगाना है, आपका आधार कार्ड, क्योंकि दोस्तों आपके आधार कार्ड से मालूम चल जाएगा दोस्तों कि आप किस देश किस राज्य के हैं और क्या आपका जो नाम जो आपने डिटेल दिया सब कुछ सही से भरें या गलत भरें। ये दोस्तों को पता है कि अभी दोस्तों जो आधार कार्ड आपका ऑनलाइन कर दिया गया है, ठीक है। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है जाति प्रमाण पत्र। देखिए दोस्तों क्या दिया हुआ है, जाति प्रमाण पत्र, जो कि दोस्तों हमारा होता है कास्ट सर्टिफिकेट, जो आप सभी लोग जनसेवा केंद्र से बनवा लेते हैं। तो इसलिए आप जरूर इस फॉर्म इस और आपके पास जाति है दोस्तों, और अगर वो तीन साल से अधिक, अगर तीन साल से अधिक हुई तो दोस्तों उसका मान्य नहीं होगा। दोस्तों अगर आप, अगर आपका तीन साल पूरा हो गया होगा तो उसे आप रिन्यूअल जरूर करवा लीजिएगा, नहीं दोस्तों आप एक नया जाति प्रमाण पत्र बनवा लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। देखिए नंबर फोर क्या दिया हुआ है, निवास प्रमाण पत्र। दोस्तों ये आपका जो निवास प्रमाण पत्र दोस्तों आपके गांव के लिए बनता है कि आप उस गांव के मूल निवासी है या नहीं। दोस्तों उसके पर्चे के लिए आपको ये निवास प्रमाण पत्र लगाना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों ये सब डॉक्यूमेंट आपके वहाँ पर अपलोड होंगे, आपके आय जाति दोस्तों, और ये देखिए यहाँ पर यहाँ पर दिया है ना आय प्रमाण पत्र दोस्तों, और आपकी वार्षिक आय दोस्तों कितनी है दोस्तों, और आपकी वार्षिक आय दोस्तों अगर अधिक होगी दोस्तों उन लोगों को नहीं मिलेगी। दोस्तों देखिए दोस्तों ये जो योजना दोस्तों है वो दोस्तों गरीब लोगों के लिए है जो दोस्तों बेरोजगार से जूझ रहे हैं, ठीक है दोस्तों। दोस्तों और आपकी आय दो लाख से दो लाख से अगर अधिक हुई, दो लाख से अगर अधिक हो रही है तो दोस्तों आप इस फॉर्म को नहीं भर पाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों इसलिए अगर आपकी आय दोस्तों आपकी वार्षिक आय दोस्तों वो दो लाख से कम ही होनी चाहिए, तभी इस फॉर्म को आप भर पाएंगे, ठीक है दोस्तों। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है जन्म तिथि प्रमाण पत्र ऑप्शन छः छठा दोस्तों क्या है जन्म तिथि प्रमाण पत्र। दोस्तों आपका जो ये प्रमाण पत्र है वो आपको बनवाना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों पहले क्या था कि आपका जो ऑफलाइन जन्म प्रमाण पत्र था उससे भी काम चल जाता था, लेकिन दोस्तों अब इस इस जन्म जन्म तिथि प्रमाण पत्र के लिए दोस्तों आपको ऑनलाइन दोस्तों और आपका ऑनलाइन रहेगा तभी आप इस फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे दोस्तों, इसलिए आप ज़रूर इसे बनवा लीजिएगा दोस्तों आपके पास नहीं है तो, ठीक है दोस्तों। देखिए यहाँ पर दिया पासपोर्ट साइज फ़ोटो।
दोस्तों और आपके पास अगर पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो है तो ज़रूर से बनवा लीजिए दोस्तों, क्योंकि दोस्तों क्योंकि दोस्तों आपका फ़ोटो जो है वहाँ पर अपलोड किया जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो इसलिए अपना फॉर्म दोस्तों फ़ोटो एक अच्छा सा बनवा लीजिएगा दोस्तों, जिसमें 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 दोस्तों आपका दोनों कान दिखना चाहिए और आपके चेहरा दोस्तों क्लियर दिखना चाहिए दोस्तों, जिससे कि वो आपका आइडेंटिटी कार्ड जिससे आपका आधार कार्ड है दोस्तों उससे आपको पूरा मैच करें डिटेल। दोस्तों उसमें अगर कुछ भी गड़बड़े है दोस्तों आपको फॉर्म को रिजेक्ट कर देंगे, तो इसलिए आप ज़रूर फोटो को बहुत सावधानी से लगाइएगा, ठीक है दोस्तों। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है मोबाइल नंबर। दोस्तों आपके पास आपका मोबाइल नंबर तो होगा ही, तो इसलिए अपना मोबाइल नंबर ज़रूर लगा दीजिएगा। दोस्तों सबसे इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट दोस्तों देखिए ये अपन क्या दिया हुआ है, सबसे आखिरी और बैंक खाता विवरण। दोस्तों आपको अपना बैंक खाता विवरण दोस्तों उसमें ज़रूर दर्ज करवाना है, क्योंकि दोस्तों जो ये जो ये सरकार है दोस्तों आपको पता है कि दोस्तों अभी चुन अगले इसी अगले मतलब अगले साल में ही चुनाव होने वाले दोस्तों, वह मतलब अप, मतलब अपने अच्छे के लिए दोस्तों कि हो सकता है कि वह आप हो सकता है आपके खाते में कुछ धनराशि भी दे दे। दोस्तों यहाँ पर बोले ना डिजिटल एक्सेस देंगे तो दोस्तों हो सकता है दोस्तों आपको आपको दोस्तों कुछ आपकी हेल्प भी कर दें दोस्तों दोस्तों मतलब इसलिए अपना बैंक खाता उसमें ज़रूर ऐड करवा दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि आपको उस कुछ धनराशि भी मिल सकती है आपकी पढ़ाई के लिए। दोस्तों उन्होंने साफ साफ कह दिया कि मतलब अगर आप स्टूडेंट अगर आप किसी भी चीज़ तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों आपको वहाँ अगर मतलब वहाँ पर दोस्तों आपका जो डॉक्यूमेंट अपलोड रहेगा दोस्तों उसके थ्रू ही आपको कुछ न कुछ धनराशि भी दी जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये थी आज की बहुत ही लेटेस्ट अपडेट और लेटेस्ट न्यूज़। दोस्तों अगर आपको वीडियो थोड़ा भी अच्छी लगी हो तो वीडियो जरूर लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल पर जरूर अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दोस्तों। आपको सब्सक्राइब कर दोस्तों कुछ पैसे नहीं लगेंगे दोस्तों, चलो जरूर चैनल को जरूर सब्सक्राइब करा लीजिएगा। और दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा वीडियो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों जय हिंद जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।